Hello everyone, आप देख रहे हैं आपका अपना चानल लवली टीचर और मैं हूँ आपकी दोस्पमीत कॉर और आज के इस फीडियो में हम क्लास 6 माथ्स चाप्टर नमबर 4 बेसिक जिमेट्रिकल आइडियास की एक्सरसाइस 4.4 से कोर्शन नमबर 1 तरेंगे तो चलो आज की इस फीडियो को बिना किस दरी के शिरू करते हैं तो सबसे पहले तो हमारा कोर्शन देख लेते हैं जो की है ड्रॉ और रफ स्केच ओफ ट्राइंगल ए बी सी तो सबसे पहले हम इतना ही काम कर लेते हैं हमें एक ट्राइंगल का रफ स्केच ड्रॉ करना है और हम इसका नाम लिख देते हैं A B C अब next पड़ते हैं mark a point P in its interior अब हमें इस triangle के interior में कहीं भी एक point P जो है mark कर दे रहा है यहाँ पर point P उसके बाद add a point Q in its exterior और इसके exterior इसके बाहर कहीं भी point Q जो है यहाँ पर हमें mark कर देना है Is the point A in its exterior और in its interior अब point A कहाँ पर है यह रहा point A point A यह रहा उपर अब यहाँ पर हमें से पूछा गया है point A जो है वो triangle के interior में है या फिर exterior में है वो triangle के अंदर है या फिर triangle के बाहर है तो आप देखो क्या ये point A जो है triangle के अंदर है? नहीं ये triangle के अंदर नहीं है अब क्या ये triangle के बाहर है? नहीं ये triangle के बाहर भी नहीं है तो इसका answer होगा कि यह जो है triangle के ऊपर है, जो triangle की boundary है, यह उसके ऊपर है तो यहाँ आप देखो इसको हम English में कैसे लिखेंगे point A is neither on in the exterior nor in the interior, it is on the triangle तो यह हमारा, यह question जो है complete हो गया है, तो इसी के साथ हमारी आज के वीडियो होती है समाब तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगियो तो इस वीडियो को लाइक करना चैनल पर दो चैनल को सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को शेयर भी करना ओके बाबाई, मलते हैं अगले एपिसोड में